अमीर खुसरो किस सुल्तान का दरबारी कवि था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी अमीर खुसरो है जो अलाउद्दीन खिलजी सुल्तान का एक दरबारी कवि था। नेक्स्ट अगला दूसरा क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी की स्थापना किस भारतीय शासक ने की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी फतेहपुर सीकरी की स्थापना है जो अकबर ने 1571 ईस्वी में की थी। अगला नेक्स्ट तीसरा क्वेश्चन है, बिजोलिया किसान आंदोलन मुख्यतः कितने चरणों में चला था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी बिजोलिया किसान आंदोलन है जो मुख्यतः तीन चरणों में पूरा हुआ था और तीन चरणों में ये चला था। अगला नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन है, किस जाति के लोग सफेद रंग के पशु को पवित्र मानते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी गरासिया जनजाति के लोग हैं जो सफ़ेद रंग के पशु को पवित्र मानते हैं। और गरासिया जनजाति के लोग हैं वो सर्वाधिक उदयपुर और सिरोही जिले में सबसे अधिक रहते हैं। कहाँ पर रहते हैं गरासिया जाति के लोग सबसे ज़्यादा? उदयपुर और सिरोही में, जो सफ़ेद रंग के पशुओं को हमेशा पवित्र मानते हैं। नेक्स्ट अगला पांचवा क्वेश्चन है, कोटा प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? तो इस सवाल का भी सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी पंडित नयन राम शर्मा है, जिन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस में अभिनव हरि के साथ मिलकर कोटा प्रजामंडल की स्थापना की थी। किसके साथ मिलकर? अभिनव हरि के साथ मिलकर उन्नीस सौ उनचालीस में पंडित नयन राम शर्मा है जिन्होंने कोटा प्रजामंडल की स्थापना की थी। नेक्स्ट अगला छठा क्वेश्चन है, राजस्थान की भीनमाल कस्बे में आने वाली चीनी यात्री कौन था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी राजस्थान के भीनमाल कस्बे में आने वाला चीनी यात्री है वो हैंसकांग था। और हैंसकांग है राजस्थान के भीनमाल जालोर में आने वाला पहला चीनी यात्री था। अगला नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन है, राजस्थान में सावनी बोर्ड की स्थापना कहाँ पर की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजस्थान में नसीराबाद में सावनी बोर्ड की स्थापना है वो की गई थी। अगला आठवां क्वेश्चन है, गांधी जी द्वारा शुरू की गई साप्ताहिक पत्रिका कौन सी थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी गांधी जी के द्वारा शुरू की गई एक साप्ताहिक पत्रिका थी जिसका नाम था यंग इंडिया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ इक्यावन बावन में सर्वप्रथम किस स्थल की खोज की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी अमलानंद घोष हैं जिन्होंने साल उन्नीस सौ इक्यावन में बावन में और सर्वप्रथम है वो कालीबंगा स्थल की खोज की थी। किसने की थी? अमलानंद घोष ने। और कब? उन्नीस सौ इक्यावन बावन ईस्वी में।
नेक्स्ट अगला दसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में देश का पहला राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी अजमेर के तबीजी में राजस्थान और देश का पहला राष्ट्रीय बीज मसाला अनुसंधान केंद्र स्थित है। कहाँ पर? तबीजी, अजमेर जिले में। नेक्स्ट अगला ग्यारहवा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतीस में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है। किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद उनतीस में। क्वेश्चन नंबर बारहवां है, नवीन राजस्थान नामक समाचार पत्र के संस्थापक कौन थे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी विजय सिंह पथिक हैं, जो नवीन राजस्थान नामक समाचार पत्र के संस्थापक थे, जिन्होंने साल 1922 में राजस्थान के अजमेर से इस समाचार पत्र को जारी किया था। कब? 1922 में। और कौन सा समाचार पत्र? नवीन राजस्थान नामक समाचार पत्र था, जो विजय सिंह पथिक के इसके संस्थापक थे। नेक्स्ट अगला तेरहवां क्वेश्चन है, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत देश के कितने शहरों का विकास किया जा रहा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी स्मार्ट सिटी मिशन के तहत देश के 100 शहरों का विकास है वो किया जा रहा है। किस मिशन के तहत? स्मार्ट सिटी मिशन के तहत। नेक्स्ट अगला चौदहवां क्वेश्चन है, अजमेर में स्थित ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह को जमीन किसने भेंट की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी जगत सिंह थे, जिन्होंने अजमेर में स्थित ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह के लिए जमीन है वो भेंट की थी। किसने की थी? जगत सिंह ने। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रहवा है, बाला ए अश्वरोही किस लोक देवता का प्रतीक चिन्ह है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी बाला ए अश्वरोही है वो लोक देवता पाबूजी का एक प्रतीक चिन्ह है। नेक्स्ट अगला सोलहवां क्वेश्चन है, पंचलड़ी नामक आभूषण कहाँ पहना जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी महिलाओं के गले में पंचलड़ी नामक आभूषण है वो पहना जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर सत्रहवां है, कुंभ मेला का लघु मरुस्थलीय रूप है किस जिले में आयोजित होता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी कुंभ मेले का जो लघु मरुस्थलीय रूप है वो राजस्थान के बाड़मेर जिले में आयोजित किया जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन अठारहवां है, महाराणा कुंभा ने मालवा विजय की याद में कौन सा स्तंभ बनवाया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी महाराणा कुंभा ने मालवा विजय की याद में कीर्ति स्तंभ को 1448 ईस्वी में बनवाया था।
नेक्स्ट उन्नीसवां क्वेश्चन है, देश के पहले निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क की स्थापना कब की गई? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी 22 मार्च उन्नीस सौ संतानवे को सीतापुर जयपुर में देश के पहले निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क की स्थापना की गई थी। कब? 22 मार्च उन्नीस सौ संतानवे में और कहाँ पर? सीतापुर जयपुर में। अगला क्वेश्चन बीसवां क्वेश्चन है, इनमें से किस नदी पर सरदार सरोवर बांध बनवाया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी नर्मदा नदी पर है वो सरदार सरोवर बांध बनाया गए हैं। और सरदार सरोवर बांध है जो दुनिया का सबसे बड़ा बांध है और यह नदी नर्मदा नदी पर बना 800 मीटर ऊंचा एक बांध है। कितना मीटर ऊंचा? 800 मीटर ऊंचा बांध है जो नर्मदा नदी पर भारत के गुजरात राज्य में ये सरदार सरोवर बांध बना है। नेक्स्ट अगला इक्कीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में प्रति पाँच वर्ष में पशु गणना का कार्य कौन करता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राजस्व मंडल है जो राजस्थान में प्रति पाँच वर्ष में पशु गणना का कार्य करता है। और भारत में प्रथम पशु गणना है वो दिसंबर 1919 में हुई थी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में अत्यंत पौष्टिक सेवण घास कहाँ पाई जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी राजस्थान में अत्यंत पौष्टिक सेवण घास है वो राजस्थान के पश्चिमी मरुस्थल के जैसलमेर जिले में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस है, राजस्थान परमाणु ऊर्जा परियोजना किस वर्ष में परिचालित हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी ऑप्शन बी यानी साल 1973 में राजस्थान परमाणु ऊर्जा परियोजना है वो परिचालित हुई थी। कब हुई थी? साल 1973 में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीसवां, राजस्थान महिला साक्षरता दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राजस्थान का महिला साक्षरता की दृष्टि से अट्ठाईसवां स्थान है वो भारत में है। क्वेश्चन नंबर अगला पच्चीसवां है, निम्न में से किस झील को कनौट बांध के नाम से जाना जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी फतेह सागर झील है जिसे कनौट बांध के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों फतेह सागर झील कहाँ पर स्थित है ये आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन छब्बीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान की किस महिला क्रांतिकारी नेता को वर्ष 1956 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी जानकी देवी महिला क्रांतिकारी नेता थी जिन्हें 1956 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन सत्ताईसवां है, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान किसानों की आवाज़ नामक पत्र का प्रकाशन कहाँ से किया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी जोधपुर से स्वतंत्रता संग्राम के दौरान किसान की आवाज़ नामक पत्र है वो प्रकाशन किया गया था। कहाँ से? जोधपुर से। नेक्स्ट क्वेश्चन अट्ठाईसवां है, राजस्थान में बोमाड क्षेत्र कहाँ है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राजस्थान के मेवाड़ में बोमाड क्षेत्र है वो पाया जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन उनतीसवां है, भगत आंदोलन किसने चलाया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी गुरु गोविंद गिरी हैं जिन्होंने भगत आंदोलन चलाया था। और ये भगत आंदोलन है जो भील जनजाति के किसानों के द्वारा चलाया गया एक आंदोलन था, जिसका नेतृत्व है वो किसने किया था? गुरु गोविंद गिरी ने। नेक्स्ट अगला तीसवा क्वेश्चन है, बणी ठणी चित्र ग्रंथ किसकी रचना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी बणी ठणी चित्र ग्रंथ है वो निहाल चंद की एक रचना है। अगला नेक्स्ट इकतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किसने किया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी आनंद कुमार स्वामी है जिन्होंने राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किया था। किसने? आनंद कुमार स्वामी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, राजस्थानी भाषा किस वंश से जुड़ी हुई भाषा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी भारतीय आर्य वंश से जुड़ी है वो राजस्थानी भाषा है वो जुड़ी हुई भाषा है। किस वंश से? भारतीय आर्य वंश से जुड़ी हुई राजस्थानी भाषा है। अगला नेक्स्ट तैतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान के किस शहर से प्रसिद्ध नृत्य ढोल का आरंभ हुआ था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान के जालोर शहर से प्रसिद्ध नृत्य ढोल का प्रारंभ हुआ था। कौन सा नृत्य? ढोल नृत्य जो नागौर जिले से स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौंतीसवां है, राजस्थान में महिलाएं सौभाग्य सूचक के प्रति किस आभूषण का प्रयोग में लाते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान में महिलाएं सौभाग्य सूचक के प्रति बोरला आभूषण को प्रयोग में लाते हैं। बोरला आभूषण है जो एक महिलाओं के सिर में पहने जाने वाला एक आभूषण है। नेक्स्ट अगला पैंतीसवां क्वेश्चन है, राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख धार्मिक स्थल कहाँ पर हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी नाथ द्वारा में राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल है। कहाँ पर? नाथ द्वारा में। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, राजस्थान का वह कौन सा संत है जिसने फतेहपुर सीकरी में अकबर से भेंट की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी संत दादू दयाल हैं जो राजस्थान के एकमात्र संत जिसने फतेहपुर सीकरी में अकबर से भेंट या मुलाकात की थी। किसने की थी? संत दादू दयाल ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सैंतीसवां है, हल्दी घाटी के युद्ध को खमनोर का युद्ध किसने कहा था? तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। ऑप्शन है अबुल फजल ने, बदायूनी ने, बीरबल ने या उपरोक्त कोई नहीं। इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है जिसने हल्दी घाटी को खमनोर का युद्ध कहा था? नेक्स्ट अगला अड़तीसवां क्वेश्चन है, किस राजपूत रानी ने हुमायूं के पास राखी पेश कर बहादुर शाह के खिलाफ सहायता का संदेश भेजा? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन है बी, यानी रानी कर्मावती हैं जिन्होंने हुमायूं के पास राखी पेश कर बहादुर शाह के खिलाफ सहायता का संदेश भेजा था। किस राजपूत रानी ने? रानी कर्मावती ने। नेक्स्ट अगला उनचालीसवां क्वेश्चन है, सेबी की फुल फॉर्म क्या है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए, यानी सेबी का जो पूरा नाम है जो है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। और सेबी की स्थापना है वो 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे में हुई थी, जिसका मुख्यालय है जो मुंबई के बांद्रा में स्थित है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन चालीसवां है, उस समुद्र का नाम बताइए जो एशिया और अफ्रीका को अलग करता है। तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी लाल सागर एक समुद्र है जो एशिया और अफ्रीका को दोनों से अलग करता है। कौन सा समुद्र सागर? लाल सागर समुद्र। नेक्स्ट अगला इकतालीसवां क्वेश्चन है, अनाज रखने के बड़े मृत भांड जिन्हें गोरे वाकोटे कहा जाता है वो किस प्राचीन सभ्यता से प्राप्त हुए थे? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी अनाज रखने के जो बड़े मृत भांड होते थे जिन्हें गोरे यकोटे के नाम से जाना जाता था वो प्राचीन आर्य सभ्यता से प्राप्त हुए थे। अगला नेक्स्ट बयालीसवां क्वेश्चन है, जोधपुर के घरों में प्राय कौन से रंग के घर दिखते हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी जोधपुर के घरों में जो प्राय है वो नीला रंग दिखता है, जबकि गुलाबी रंग है वो जयपुर शहर में दिखता है। अगला नेक्स्ट तैंतालीसवां क्वेश्चन है, जोधपुर किले में पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय का की स्थापना किसने की थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजा मान सिंह थे जिन्होंने जोधपुर किले में पुस्तक प्रकाशन पुस्तकालय की स्थापना की थी। किसने? राजा मान सिंह ने। नेक्स्ट अगला चौवालीसवां क्वेश्चन है, राज्य के कौन से संभाग में सर्वाधिक संख्या में अनुसूचित जाति निवास करती हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी, यानी राजस्थान के जयपुर संभाग में सर्वाधिक संख्या में अनुसूचित जाति है वो निवास करती हैं। किस संभाग में? जयपुर संभाग में।
अगला नेक्स्ट पैंतालीसवां क्वेश्चन है, राज्य में सर्वाधिक आबादी वाला दूसरा शहर कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राज्य में सर्वाधिक आबादी वाला दूसरा शहर है वो जयपुर के बाद जोधपुर है। पहला कौन सा है सर्वाधिक आबादी वाला? जयपुर, और दूसरा कौन सा है? जोधपुर। अगला नेक्स्ट छियालीसवां क्वेश्चन है, राज्य की बारहवीं पंचवर्षीय परियोजना में सर्वोच्च प्राथमिकता किस क्षेत्र को दी गई है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी राज्य की बारहवीं पंचवर्षीय योजना में सर्वोच्च प्राथमिकता है वो ऊर्जा क्षेत्र को दी गई है। नेक्स्ट अगला सैंतालीसवां क्वेश्चन है, विश्व रक्तदान दिवस कब मनाया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी विश्व रक्तदान दिवस है जो हर साल चौदह जून को मनाया जाता है। अगला नेक्स्ट अड़तालीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस वृक्ष को राजस्थान में रेगिस्तान का सागवान भी कहा जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी रोहिड़ा वृक्ष है जिसे राजस्थान में रेगिस्तान का सागवान भी कहा जाता है। और रोहिड़ा के फूल को साल उन्नीस सौ तिरासी में राजस्थान में राज्य पुष्प घोषित किया था। कब? उन्नीस सौ तिरासी में। नेक्स्ट अगला उनपचासवां क्वेश्चन है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान यूनेस्को के प्राकृतिक धरोहर की सूची में शामिल है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो भरतपुर जिले में स्थित है, जिनको प्राकृतिक धरोहर की सूची में यूनेस्को द्वारा शामिल किया गया है। और कब किया गया था इसको? उन्नीस सौ पिचासी में इसको शामिल किया गया था केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को, जो राजस्थान के भरतपुर जिले में स्थित है। अगला नेक्स्ट पचासवां क्वेश्चन है, वन पर्यावरण क्षेत्र में राजस्थान का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी अमृता देवी स्मृति पुरस्कार है जो वन पर्यावरण क्षेत्र में राजस्थान का सबसे बड़ा पुरस्कार है। कौन सा? अमृता देवी स्मृति पुरस्कार, जिसकी शुरुआत है तो साल उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी।